हेलो और वेलकम टू एफस क्लास एफस क्लास में आपका स्वागत है पहले तुम्हें आपको थैंक कहना चाहूंगा क्योंकि आपने बहुत अच्छा रिस्पॉंस दिये मेरी वीडियो को ऐसी आप सपोर्ट करते रही है मुझे मैं आपको ऐसी अच्छा कंटेंट देता रहू आप मेरी वीडियो को अपने फ्रेंट साथ शेयर कीजिए जिससे कि जादा है जादा लोग हमारे चैनल के साथ जुर सके अगर जादा है जादा लोग जुड़ेंगे तो मैं और जादा वीडियो बनाओंगा और अगर आपको प्यॉर इंग्लिश में चीए तो वह भी बना सकता हूं मैं मुझे आपका सपोर्ट चीए वस और आप जैसा का होगे वैसी वीडियो बना दूंगा तो इसलिए अपने फ्रेंड्स को ज्यादा ज्यादा शेयर कीजिए यह वीडियो जिससे कि मुझे भी मोटिवेशन मेले और आपको भी अच्छा कंटेंट मिलता रहे त जैसे कि अलग-अलग ऑगनाइजिशन के हैड़कॉर्टर और उनके सीओ या प्रेसिडेंट कौन है या फिर कौन सी कोशन ज्यादा इंपॉर्टन है कौन से कोशन ज्यादा इंपॉर्टन नहीं है तो चलिए शुरू करते हैं अगर आप बैंक की SSC की या रेलवे की या फि हैं तो चलिए शुरू करते हैं पहले हैं एमारे इंपोर्टन डेज पहले हमारा वर्ल मेटरवलोजी डे ये कम बनाया एदा है बीस मई को मैटरवलोजी का मतलब होता है दा स्टेडी ओफ मिजरमेंट की स्टाडी करते हैं कि क्या से कैसे नाप सकते हैं गिसी चीज को तो इ आपको यह पता होना चाहिए, अभी रिसेंटली हिजबुल कमांडर था, रियाज नाइकू, इसको भी हमारी इंडिन आर्मी ने मारा है, यह टॉप कमांडर था, तो यह बहुत बड़ी न्यूस है, तो यह भी आ सकता है, आपके बैंक के कोश्चन्स में, जैसे कि आपके SBI कल मही को, इसकी थीम क्याती, Be Engaged, अगला है हमारा International Museum Day, यह कंबना जाता है हमारा 18 मही को, इसकी थीम क्याती, Museums for Equality, Diversity and Inclusion, अगला है हमारा AIDS Vaccine Day और HIV Vaccine Awareness Day, यह कंबना जाता है 18 मही को, आपको AIDS के बारे में भी नॉलिज होंची, AIDS की फुल्परम क्या है, Acquired Amino Differency Syndrome, और HIV की Human Am Amino Deficiency Virus, अब इसकी फुल्परम तो हो गई, इसका मतलब क्या है, Acquired Amino Deficiency Syndrome, Amino Deficiency मतलब की हमारी Immune System की Deficiency हो, यह मतलब के अंदर कम ही आ जाना, Actually में AIDS वायरस जो होता है, हमारे White Blood Cells पर अटेक करता है, उनको मारता है, तो वो ही हमारी Immunity System है, तो उसमें ही कम ही आ गई, तो इसलिए हम क्या नाम रखा है इसका, Acquired Amino Deficiency Syndrome, HIV का मतलब क्या है, Human Amino Deficiency Virus, मतलब Human के अंदर होने वाला Amino Deficiency, वायरस की वैसे, अब अगला है हमारा World Telecommunication and Information Society Day, ये कम मना जाता है, 17 महे को, अरगला हमारा World Hypertension Day, ये कम मना जाता है, 17 महे को, अब आगला हमारा International Day of Light, ये मना जाता है, 16 महे को, और National Day of Families, ये 15 महे को मना जाता है, इसकी थीम क्या थी Families in Development, Copenhagen and Beijing plus 25 ये इसकी थीम थी अब आगे चलते हमों अपनी Orbituris पर, और बिचिरिस का मतलब होता है जो भी recently famous personalities की death हुई है Orbituris के अंदर हमारा पहला है वेटेरियन मराथी राइटर and playwright रतनाकर मतकरी इनकी भी recently death हुई है अगला है इरान्स लॉंग टाइम ओपेक गवर्नर होसेन कजैंपोर अर्देबिली इनकी अभी recently death हुई है अब आपको ओपेक के वारे बता होना चीए ओपेक की फिलफम क्या है Organization of the Petroleum अब इसका किसने बनाया था है इसको बगदाद में found हुई थी है बगदाद में organization बनाई गई थी बगदाद इराक के अंदर शुरुवात में इसमें पांच कंट्रियों ने यह मिलके organization बनाई थी 1960 के अंदर अब रिसेंटली तो इनके जो governor है उनकी recently death हुई तो अब नई governor कौन बने है अमीर होजिन जमान निया वह भी recently अब बने है इसके नई governor अगला है हमारा baseball player बब Watson इनकी अब रिसेंटली death हुई है अगला हमारा veteran बंगाली author साहित्य academy winner देबेश रॉय इनकी अब रिसेंटली death हुई है इनको साहित्य academy award ही मिल चुका था 84 की उमर में इनकी death हुई है यह एक शो आता है mtv पे वहां थे इनको fame मिला था वहां थे यह मशूर हुए थे और इनको पीके फिल्म में भी काम किया हुआ है अगला कोशन है पाद्म भूजन रेसिपेंट प्रोफेसर अनिस जुमान इनकी अभी रिसेंटली death हुई है बंगलाइश के अंदर अब चलिए अपने question की section में बढ़ते हैं पहला कोशन है हमारा world energy transition index में इंडिया की क्या राएंक है क्या राएंक है 74 चोहतरवा राएंक है इंडिया का अब इसके बारे में पढ़नेते इंडेक्स के बारे में total 115 देश involved थे यह world economic forum की तरफ से बनाया गया है इंडेक्स यह पहल नंबर पर कौन था स्वीडन सेकंड नंबर को कौन था स्विट्टर लेंड थर्ड पर फिनलेंड और फ्रांस आठ्वे नंबर पर था यूके साथ नंबर पर फ्रांस और यूके यह दो country हैं जो top 10 के अंदर आई हैं जो जी 20 countries के अंदर भी आती हैं और स्वीडन लाश्ट तीन साल से पहले नंबर पर इस इंडेक्स के अंदर अब नेक्स कोशन देखते हैं अरूम बबूर वूड कार्विंग किस स्टेट के जी आई टैग मिला यह से वूड कार्विंग मतला इसमें लक एक पोड़ लॉंच किया है फुप नाम का फुल फाम किया है कि हेल्पिंग आउट पीपल एवरिवेर किस टेट ने लॉंच किया है उत्राखंड ने अब यह होग किस लोंच किया गया है जिससे की जो अनिम्प्लॉइट लोग है उनको जौब प्रोवाइड करी जाते हैं उत्राखंड के सीम कौन है त्रिवेंद्र सिंग रावत किस पार्टी के बीजेपी के और वहां की गवर्नर कौन है बेबी रानी मौर रहे हैं और वहां की कैपिटल क्या है दहरादून अगला कुशन है इंडियन काउंसिल फॉर कल्चुलरल रिलेशन आई सी सी आर ने एक स बैंक है जिसने इंडिया को एक बिलियन डॉलर का एमर्जेंसी लों दिया है किसने दिया न्यू डैवल्रमेंट बैंक ने ये डेवल्रम्यंट भैंक शेंगाई का है इसका हेड़कवाटर शेंगाई में इसको ब्रिक्स देश से बनाया ब्रॉक्स के अंदर कौन से पांच के द्वारा नई गाइडलाइज जारी की गई है उसके अंदर आरोग्य से तू कितने दिन तक डाटा स्टोर करके रखेगा मैक्सिम कितने दिन तक रखेगा एक सवस्ती दिन तक यह मैक्सिमम है वैसे तो यूज्वली अगर आप कोविड 19 से इंफेक्टिट नहीं तो आप 30 दिन में डिलीट जाएगा और सर्वर से 45 दिन के अंदर डिलीट हो जाएगा अगर आप कोविड पेशेंट है तो आपका डा कौन सी मिनिस्ट्री ने अभी गोल परोग्राम की है किसने लौंच किया मिनिश्ट्री ओफ ट्रैबल आफेर्स ने और यूनिय Allah फेर्स के अर्जुन मुंडा नेक्ट कोशन है CERT इंडिया के एक्कॉर्डिंग एंडॉइड यूजर्स जो कि मोबाइल बेंकिंग यूज करते हैं उनके लिए अभी कौन सा एक नया मालवेर आया है जिससे उन्हें खत्रा है कौन सा आया है इवेंट बोट इवेंट बोट नाम कहें कि यह मालवेर है जो कि एंडूइड फोन पर अटैक करता है और उनके सारी बैंकिंग डिटेल्स चुरा लेता है CERT इंडिया की फिल्वाम कहा है कंप्यूटर एमर्जेंसी रिस्पॉंस टीम इंडिया नेक्ट कोशन है हमारा इंडियन गवर्न्मेंट और AI के बीच में एक MOU सायन हुआ है जिसके अंदर AIIB मतलब एशियन इंफरस्रक्ट्टर इंवेस्टमेंट बैंक 145 मिलियन डॉलर देगा किसले देगा इरिगेशन सर्विस और फ्लेड मैनेजमेंट को इंप्रूव करने के लिए कि स्टेट के अंदर वेस्ट बंगाल के अंदर आपको AIIB की हैड़कॉर्टर और इनके प्रेसिडेंट का नाम पता होना चाहिए हैड़कॉर्टर कहां पे है किस मिनिस्ट्री ने अभी 400 करोड रुपे अप्रूव करें हैं DTI scheme के लिए किसने करें Ministry of Defense ने और DTIS की फुलफर्म क्या है Defense Testing Infrastructure Scheme अगला कोशन है हमारा Ministry of Human Resource Development ने एक e-governance platform launch किया है जिससे की quality education प्रवाइड की जाएगी students को उसका नाम क्या है क्या नाम है समर्थ ERP अब ERP की फुलफर्म क्या है Enterprise Resources Planning अगला कोशन है किस आथर ने बुक लिखिया वहान डाइरी dispatches from a quarantine city किस ने लिखिया एक फैंग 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 एक चाइनीज राइटर है इन्हों लिखिया ये डाइरी अगला कोशन है कि 7th landing craft utility जोकी इंडियन नेवी ने पोर्ट ब्लेयर पे induced किये उसका नाम क्या है क्या नाम है उसका include L57 अगला कोशन है जोकी एक cyclone आया था उसको किस देश ने नाम दिया है किस ने दिया है थाइलेंड ने अगला कोशन है जम्मो कश्मीर बैंक के न्यू मैनेजिंग डाइक्टर कौन वने है कौन वने जुबेर इकबाल अगला कोशन है राजीव गांदी किसान नियाय योजना किस टेट ने ल पता योजना लॉंच करिए किसे लॉंच करिए जिससे की मरीन और इनलेंड फिश्रीस को डेवलप करा जाए तो इसमें कितने करोड रुपे की साहिता मिलेगी उन्हें 20,000 करोड रुपेगी अगला कुशन हमारा एक कंपनिया गीफी जो की जिए बनाने के लिए पॉपलर ह उसको भी किस कंपनी ने खरीदा है किस ने खरीदा फेस्बुक ने अब जिए एक फिल्वाम पता होने चाहिए आपको ग्राफिक्स इंटर्चेंज फॉर्मिट आप पता होगा जो शौट वीडियो चलती है बिना वाज की उन्हें जिए एफ कहते हैं अगला कुशन है मारा पैन इंडिया एलेक्तोनिक अग्रिकल्चर ट्रेडिंग पोड़ल इनाम इस तक पहुंच चुका एकला कौन से इंस्टूट ने एक इंट्रेक्टिव वेब पोर्टल बनाया है मूड आफ इंडिया किसने बनाया आए टी तुरुपति कि नेक्स्ट कोश्चन है अभी किसने एक डैश्वर्ड बनाया है National Migrant Information System नाम का NMIS नाम का किसने बनाया है NDMA अब NDMA की फुर्फर्म क्या है National Disaster Management Authority अगला कोश्चन है नेपाल ने अभी एक New Political Map लॉंच किया है अपना उसके अंदर उनने क्या किलेम किया है कि कलपानी रिजन है उसमें उसका एक हिस्सा है तो कलपानी रिजन किस स्टेट के अंडर आता है कहां के अंदर आता हूँ उत्रखंड के अंदर नेक्स कोश्चन है Defense Manufacturing अंडर Automatic Roots में FDI लिमिट 49% से बढ़ा कि कितने परसंट कर दी गई है कितने परसंट कर दी गई है इसलवर लेक को बेचेते 1.15% शेर विश्टा को बेचेते 2.3% और जनल अट्लांटिक को बेचे आम 1.34% शेर अगला कोश्चन है बेंजेमिन नितिनाहु जो कि इसराइल के प्राइम मिनिस्टर है वो कौनसी बार आप प्राइम मिनिस्टर बने है कौनसी और नहीं पांची बार नेज कोशन है अभी किस श्टेट ने चरण पादु को नाम का एक इनिस्येटिव लांच किया है कशन लांच किया है माध्य aumento आप रदेश ने अगला कोश्चन है उज रिवर की मेुटेपूटर रिवर कौनसी रावी अभी उज में एक multi-purpose project चल रहा है तो इसलिए यह important है अगला next question है government ने अभी state borrowing limit कितने percent तक बढ़ा दिये gsdp की year 2020 किसमें कितने percent बढ़ा दिये 5% अगला question है इंडिया का वह पहला कौन सा बैंक है जिसने वीडियो केवाई से लाओ करिए किसने कोटक महिंदरा ने अगला next question है वह कौन सी स्टेट है जिसने अपना पहला cyber security specific accelerator program hack नाम का launch किया है किसने कराए करनाट काने अगला कोशन है इंडिया पोस्ट ने इंडिया पोस्ट मुंबई ने एक special postal cover होना है वह किसको dedicate किया उन्होंने migrant workers को कि अगला कोशन है आइसे सी कमेटी ने अभी saliva लगाने पर बॉल पर बैन कर दिया है कोर्णावार्स पेंडिमिक क्यों ऐसे तो एक कमेटी के recommendation पर वहाए उस कमेटी के chairman कौन थे अनिल कुमले अगला कोशन है किस country ने अभी एक अपनी नियू स्पेस defense unit launch किये जिसका नाम है स्पेस operation squadron वो किसलिए करिए जिसे कि मॉनिटर कर सकते काउंटर कर सके कि सैटलाइट्स पे कोई खतरा तो नहीं है कि देश ने करिए जापान ने अगला कोशन है कि online education को promote करने के लिए finance minister नेमला सितरामन ने एक नई initiative को लॉंच किया है उसका नाम क्या है पीएम इविद्या अब हम कुछ और इनिशेटिव भी देख लेते हैं education से related ही पहला है मनोदर्पन इनिशेटिव इसके अंदर के psychological support देते हैं स्टुडेंट टीचर और फैमिलीज को जिससे कि उनकी mental health और emotional health ठीक रहे मतलब उनके stress रिलीव हो और एक नेशनल foundation literacy and numeracy mission इस mission के अंदर हर बच्चे को 2025 ग्रेट 3 के अंदर literacy foundation हो जाए मतलब उसके प्राप्ति हो जाए literacy की मतलब सब्सक्राइब अच्छे से education मिले ग्रेट 3 के अंदर ही अगला है कौन सी उन्य इंट्रेटरी है जो की कोविड-19 free हो गई है उसके सारे एक्टिव केस जो है वो recover हो चुके है कौन सी लद्दाक और पहली state कौन सी थी कोविड-19 free होई थी जो गोवा अगला कोश्चन है अभी कौन सी मिनिस्ट्री ने एक नया एप लॉंच किया उसका नाम है नेशनल टेस्ट अभ्यास किसने लॉंच किया यह ministry of human resource development ने अगला कोश्चन है इस बुक के ओथर कौन है hope on my adventure on boats trains and planes कौन है इसके ओथर रसकिन बॉ किस रेलवे जोन ने अभी रोबोटिक डिवाइस लॉंच किया रेल बॉट आर बॉट भी कह सकते हैं इसको जिसकी hospital management function यह प्रोवाइड करेगा किसने करा भी south central railway ने अगला कोश्चन है अभी किसने अलेक्जेंटर डेरी एंपल अवार्ड जीता है किसने जीता है विने भा का क्या होत लब टूर लुटिया फिर शॉर्ट सर्विस के अंदर की जो civilians मतला आम लोग है वह भी आर्मी स्ब्सक्राइब जॉँ कर सकेंगे शॉट ताइम के लिए तो कितना साल के साल के लिए म कर सकेंगे आर्मी थीन साल के लिए बेसिक लिए एंचर ने अंडिस्क्लोग्ज़ सम्ब मतलब है कि इसका अमाउंट में बताई कितने रुपे में खरीद है उसको नेक्स कुश्चन है गौश्चन द्वारा फाइव स्टर गार्वेज फ्री टएक किन सिटीज को मिला है किन सिटीज को मिला साइज सिटीज को मिला जो भी नीचे मैंशन है कौन कौन सिटीज हूं इंदौर सूरत और अंभिकापूर अगला कोश्चन हमारा वह कौन सी स्टेट है यूनिंटाइटरी है जिसने अभी एक इनिस्टेटिव लॉंच किया सुकून कोविड नाइंटीन ब नइए प्रेसिटेंट कौन बने है कौन बने है दिलीप उमेन अगला कोश्चन है अभी यूनियन हैल्थ मिनिस्टर हर्च वर्दन यह भी चेर्मन बने है किस ऑगनाज़ेशन को एक डेवल्व एचे वर्ल्ड हैल्थ ऑगनाज़ेशन के इसका हेड़कॉर्टर कहां पर जन नेक्स्ट कोशन है हमारा अभी नाबाड के चेर्मन कौन बने है कौन बने गोविंदा राजूलू चिंतल नाबाड की फॉर्फर्म किया है National Bank for Agriculture and Rural Development कि अगला कोशन है मी अन्पूर्णपी इनिशेटिव कि स्टेट ने लॉंच किया है किस है महाराश्चर ने अगला कोशन है वाइस प्रेसिंट ने चीफ एकोनोमिस्ट वर्ल बंक के कौन बने कार्में रेन हार्ट लोशन है इंडियन रेल्वेय ने अभी एक बारहाजार होर् पावर का लॉंच किया यह लेक्ट्रिक लोकोमोटिव अभी एक e-commerce लॉंच करा है और मी किस कंपने लॉंच करा हूँ पतांजली ने फेस्बुक ने अभी एक शॉपिंग प्लैट्फरम लॉंच किया है उसका नाम क्या है फेस्बुक शॉप्स अगला कुछ ने यूनियन मिन यानि एक स्कीम लॉंच किया इसमें 100 परसें सोलर राजजिशन होगा किस टेमपल का किस टेमपल को नार्क संटेमपल का चलिए वीडियो खतम करते हैं अगर आपको वीडियो अच्छे लेगी हो तो वीडियो को लाइक किए जिए वीडियो को शेयर किजिए और चैनल को सब किए अगर आपको मुझे कुछ वैलियो फीडिबैक देखने हैं तो आप कमेंट में जाके दे सकते हैं